Hello friends, welcome to Meemee and Mama vlogs. तो Friends, आज का जो vlog मैं शुरू कर रही हूँ एक बहुत ही बुरी ख़बर से मैं आप लोगों को बता दूँ। आ, मैंने जो BATLA HOUSE का वीडियो शूट किया था, मैंने पार्ट वन पार्ट टू दोनों शूट कर लिया था, एडिट कर लिया था और पार्ट वन जो है वो मैंने अपलोड भी कर दिया था। लेकिन अपलोड करने के बाद उसमें यूट्यूब की तरफ से COPYRIGHT CLAIM आ गया और यूट्यूब ने उसको कुछ ही सेकंड्स के बाद उसको डिलीट कर दिया। ये थर्टी फोर मिनट्स का वीडियो था और इसको अपलोड होने में भी मुझे बहुत टाइम लगा था और मैंने बहुत डिटेल में ये वीडियो शूट किया था और इतनी मुश्किल से इसको एडिट किया था क्योंकि मीमी के साथ सबको पता है कि कितना मुश्किल होता है एक छोटे बच्चे के साथ इतना सारा ये सब एक्स्ट्रा वर्क करना। लेकिन वो यूट्यूब ने डिलीट कर दिया, COPYRIGHT CLAIM आ गया था। वो क्यों आया COPYRIGHT CLAIM मुझे नहीं पता, क्योंकि मैंने उसमें तो कोई सॉन्ग या कुछ भी ऐसी चीज़ें, कोई ऐसा कंटेंट उसके अंदर नहीं था कि उसमें COPYRIGHT CLAIM आता। लेकिन अब जो लोग वेट कर रहे हैं बहुत दिन से BATLA HOUSE VIDEO का, आ, क्योंकि मैंने बहुत सारी ज्वेलरी शॉप में जाके ज्वेलरी ओनर के साथ बात करके वो किया था और वो लोग शायद वेट कर रहे होंगे, तो I am so sorry. और मैं बहुत जल्दी उसको दोबारा एडिट करके और वापस से उसको डालूंगी। मैंने छोटे-छोटे क्लिप्स कुछ ऐड किए हुए थे जो मैंने अभी इसमें डाल दिए हैं, तो लेकिन ये पूरा डिटेल वीडियो था जो कि थर्टी फोर मिनट्स का था। तो ये थी आज की इन्फॉर्मेशन। अब शुरू करते हैं आज का न्यू vlog. तो ये जो आप देख रहे हैं ये हम जा रहे हैं, मतलब मैं, मीमी और मेरी मम्मी हम लोग जा रहे हैं मेरी नानी के घर। मीमी अपनी नानी के साथ जा रही है मेरी नानी के घर, यानी कि अपनी पर नानी के पास। तो और ये एक शॉर्ट विज़िट है और इसमें हमें तीन जगह, तीन से चार जगह जाके विज़िट करना है एक बहुत शॉर्ट टाइम पे। एक मेरी कज़न के घर, मेरी नानी के घर और मेरी फूफी जान के घर। तो देख लेते हैं कैसे हो पाता है, क्या हो पाता है। और ये मीमी है अपना कैमरे में पोज देते हुए और हम लोग जा रहे हैं, मैं, मीमी और मेरी मम्मी। ऑटो लिया था हमने, कैब बुक कर रहे थे लेकिन बहुत रश our था तो कैब हमें नहीं मिल पा रही थी। और ये जो लोकेशन आप देख रहे हैं ना, ये पीके मूवी की शूटिंग की लोकेशन है। जिन लोगों ने पीके मूवी नहीं देखी हो जाकर देख लीजिए। ये कोई स्पॉन्सर्ड वीडियो तो नहीं है, लेकिन मैं बस आपको बता रही हूँ, मैं यहाँ से क्रॉस कर रही थी तो इसलिए मैंने आप लोगों को इन्फॉर्मेशन दे दी। और जिन लोगों ने देखी वो दोबारा देख लीजिए और मुझे बताइएगा ये लोकेशन वहाँ पर आप लोगों ने कौन से सीन में देखी, मुझे कॉमेंट में ज़रूर बताइएगा, ठीक है। तो हम लोग जा रहे हैं वहाँ पे। अच्छा, ये मैं जा रही हूँ सीलमपुर की साइड पे जा रही हूँ और वो BATLA HOUSE वाला वीडियो।
तो सबसे पहले जो हम पहुँचेंगे, मैं अपनी कज़न के घर पहुँचूँगी।
तो हम वहीं मिलने का प्लान था सबसे पहले, तो मैं अपनी कज़न के घर पहुँच पहुँच गई हूँ यहाँ पे। और ये देखिए जो बैठी हुई है मेरी कज़न है, इनका नाम है यास्मीन और ये इनकी डॉटर है ज़िया। और ये मीमी इसके साथ ना बस जाते ही मिंगल हो गई थी। मीमी को तो पता नहीं, मतलब न्यू लोगों के साथ भी ना माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत जल्दी मिंगल हो जाती है और सब लोग इतना प्यार कर रहे थे इसको, तो ये जाते ही एकदम मिंगल हो गई थी और इसने अपना वही जंपिंग जीतू वाला स्टाइल जो वो शुरू कर दिया था। ये यास्मीन का बेटा है मोहसिन, और ये शाम में ना हम लोग ऊपर की तरफ इनकी एक और सिस्टर रहती है, हम उनकी तरफ भी चले गए थे। और उसके बाद रात में हम पहुँचे थे अपनी फूफी जान के घर। तो ये मेरी फूफी जान के घर पे ये दो इनकी पर्शियन कैट्स हैं, मेल फीमेल है ये। और ये जो जिसने भी स्वेटर पहना है ना, ये आज नहाई थी, <laughs> इन्होंने शावर लिया था तो इनको ठंड लग रही थी, तो इनके लिए ना फूफी जान ने हैंड टू हैंड ये इनका एक ड्रेस बना दिया था ताकि इनको ठंड ना लगे। मतलब देखिए कितना ख्याल रखना पड़ता है ना इन लोगों का भी, इतने नाजुक होते हैं ये। और ये meemee तो बस मज़े से इनके साथ खेल रही थी, उसको तो बहुत अच्छा लग रहा था यहाँ पे। और हाँ ये देखिए पूरा अच्छे से खेल रही है और इनकी आंखें ना ऐसी चमक रही थी लाइट में, मतलब शेर जैसी। और पत, कैसे ये देखिए, मतलब ये जो कैट्स होती है ना बिल्कुल भी अटैकिंग नहीं होती, हार्मफुल नहीं होती, तो बच्चों के साथ बहुत फ्रेंडली होती हैं, आराम से खेल सकती हैं। मतलब मुझे कोई डर नहीं था। अच्छा हम लोग नाश्ता करने बैठ गए थे और फिर ये फूफी के घर हम पहुंच गए थे। अच्छा यास्मीन के घर का ना ज़्यादा vlog मैं शूट नहीं कर पाई थी क्योंकि मेरी और यास्मीन की बॉन्डिंग ऐसी है ना कि मतलब हम लोग मिलते हैं ना तो हमारी बातें ही ख़त्म नहीं होती हैं, इतनी बातें इतनी बातें। और यास्मीन के यहाँ जाके यास्मीन ने इतना अच्छा खाना बनाया था, वो बोलेगी कि मेरा खाना तुमने शूट नहीं किया। उसने बहुत अच्छा खाना बनाया था, कौरमा बनाया था, बिरयानी बनाई थी लंच में, लेकिन वो सब मैं शूट ही नहीं कर पाई क्योंकि हमारी बातें ही नहीं ख़त्म हो रही थी। अच्छा ये नेक्स्ट डे का वीडियो था, इसमें अब हम जा रहे हैं, मैं यास्मीन हमें लेके जा रही है मेरी नानी की तरफ, और ज़िया नहीं जा रही थी क्योंकि उसको अपनी पढ़ाई करनी थी। तो ये नेक्स्ट डे का था, तो हम लोग अब निकलने निकल रहे थे जाने के लिए। और बस यास्मीन के घर से समझ ले इतना शूट हुआ, सोचिए कि हम कितनी बातें करते हैं। और ये हम लोग पहुँच गए अपनी नानी के घर, और ये एक्चुअली मेरी मम्मी की फूफी हैं। तो ये देखिए उनके बेटे ने ना, मतलब मेरे मामू ने ये अपना न्यू घर बनाया और माशाल्लाह माशाल्लाह इतना प्यारा घर बनाया है इन्होंने, इतना अच्छा था ये। ये इसका आउटर लुक था और ये इसका मेन डोर था। तो हम लोग एंट्री कर रहे हैं इसके अंदर। और meemee यहाँ पे जब आई थी तो सो गई थी। और ये हम लोग स्टेयरकेस में चढ़ते हुए, अच्छा मेरे जो मामू हैं ना, ये मेरे कज़न मामू हैं, तो इनका नाम शौकीन है। और ये ना माशाल्लाह मतलब नाम से ही नहीं, अपने मिजाज से भी शौकीन है, <laughs> बहुत शौकीन है ये हर चीज़ के। और ये इनका फ़र्स्ट फ्लोर था, इसमें इन्होंने पूरा एक हॉल बनाया था अपने लाइक फैमिली गेट टुगेदर के लिए या छोटे मोटे फंक्शन के लिए अटैच किचन के साथ। और हम लोग अब फर्स्ट सेकंड फ्लोर पे पहुंच गए थे। यहाँ पे पूरी इनकी जो रिहाइश है जो वो यहाँ पर है। अच्छा ये मामू की दोनों बेटियां हैं, ब्लैक में जो है वो फिरदौस हैं, ग्रीन वाली जो है वो महरोज़ हैं, और ये यास्मीन बैठी हुई हैं। तो इन लोगों के साथ भी meemee माशाल्लाह से बहुत अटैच हो गई थी और फ़ोन में अपनी फ़ोटो खिंचवा रही थी और पोज़ दे रही थी, और सब लोग इतना खुश हो रहे थे ना इसके साथ, क्योंकि ऐसे ऐसे एक्सप्रेशन बना रही थी तो सब लोग खुश हो रहे थे। अच्छा ये भी माशाल्लाह से मिंगल हो गई थी। और ये देखिए <laughs> इतना मतलब ऐसे लग नहीं रहा था कि फ़र्स्ट टाइम I है। अच्छा मैं मैंने मामू का घर विज़िट किया था।
मतलब आ,
जब मैं फ़िरदौस जो है ना वो एक या डेढ़ साल की होती थी या मतलब मेरी के बराबर समझ लीजिए, इससे थोड़ी सी और बड़ी, तब इतनी फुर्सत से हम मामू के घर आए थे। और उसके बाद अब माशाल्लाह से फ़िरदौस की शादी होने वाली है कुछ ही महीनों में इंशाअल्लाह। तो देखिए इतना अरसा हो गया था हम लोगों को इस तरह से बैठे हुए एक साथ मिले हुए। ऐसे फैमिली फ़ंक्शंस में बहुत बार मिले थे लेकिन इस तरह से मतलब होम विज़िट नहीं हो पाया था। अच्छा तो अब अब मैंने देखिए फ़िरदौस मैंने तुम्हें रिमाइंडर करा दिया है कि अपनी शादी में ना मुझे ज़रूर इनवाइट करना, तो एक vlog तुम्हारी शादी का भी बनेगा। <laughs> ये फ़िरदौस खेलते हुए मीमी के साथ। अच्छा अब इनसे मिलिए, ये हैं जी हमारी मुमानी जान और ये बना रही हैं खाना और अपनी स्पेशल बिरयानी बना रही हैं और इनके खाना इतना लजीज होता है ना और माशाल्लाह से बहुत फेमस है अपनी हॉस्पिटैलिटी के लिए, मतलब मेहमान नवाजी के लिए। इतने दिल से खातिर करती हैं, इतने दिल से खाना पकाती हैं मेहमानों के लिए और मतलब मेहमानों को देख के ना खुश हो जाती है और एक पैर पे खड़ी हो जाती है और सीधी किचन भागती है। <laughs> सबको पता है ये बात और इतने दिल से खाना बनाती है। अच्छा नीचे बन रहा था खाना तो हम लोग सब आ गए थे छत पे मामू की छत देखने के लिए। इनकी छत भी काफ़ी बड़ी थी और ये झूला था और अम्मी और यास्मीन तो बस आते ही इसके ऊपर झूलना शुरू हो गए थे और फिर इधर उधर की बातें कर रहे थे और इन्जॉय कर रहे थे। मतलब बहुत कंफर्ट वाला टाइम था ये। <laughs> तो अच्छी, बहुत अच्छी धूप भी निकली हुई थी क्योंकि delhi में जो है वो ठंड जो है वो अच्छी खासी स्टार्ट हो चुकी है, दिसंबर लग चुका है। और ये मामू है मेरे, अच्छा ये मेरे मामू हैं, शौकीन मामू जिनका मैंने ज़िक्र किया था, इनका ये घर है और वो मुमानी है, दोनों खड़े हुए हैं छत पे, सब लोग आए हुए हैं और अच्छे से मतलब घर की तारीफ़ कर रहे हैं और छत की तारीफ़ कर रहे हैं और अम्मी तो बहुत ही ज़्यादा खुश हो गई थी। अच्छा ये देखिए कबूतरबाजी हो रही है <laughs> साइड में और ये तो मतलब delhi का ना एक जो ओल्ड टिपिकल डेलाइट्स है ना, वो कबूतरबाजी का शौक़ रखते हैं और ये बहुत पुराना मुग़लों के टाइम से चलता हुआ शौक़ है ये कबूतरबाजी का। जिन लोगों को नहीं पता है, जो delhi से बिलोंग नहीं करते हैं, तो उन लोगों के लिए तो ये नई चीज़ है। अच्छा ये छत के ऊपर भी ना एक छोटी सी छत थी जिसके ऊपर वाटर टैंक्स वगैरह रखे हुए थे, तो हम लोग अब इस पर भी चढ़ गए थे। मतलब हमने ना घर का कोई कोना नहीं छोड़ा था जहाँ पर हम लोग नहीं गए थे, तो यहाँ पर हम चढ़ गए थे और यहाँ से ना मतलब पूरा शहर दिख रहा था। मैं कैमरा घुमा के आप लोगों को दिखाती हूँ कि पूरा शहर यहाँ से आपको ना अच्छे से दिख पा रहा था। मतलब पूरी कॉलोनी जो थी वो एक एक अच्छे से यहाँ से दिख पा रही थी। बहुत टॉप व्यू था। और ये नीचे वाली छत पे मामू टहल रहे हैं और ये ना मुमानी के प्लान्स हैं, वो अपने बेबीज़ की तरह इनको पालती हैं और अच्छे से इनका ख्याल रखती हैं और उनको बहुत शौक़ है गार्डनिंग का, इसलिए मैंने उनको इनवाइट किया है केरला में। आप लोग भी कमेंट में बताइएगा और उनको बोलिएगा कि ज़रूर केरला विज़िट करें, तो उनको बहुत अच्छा।
और ये छत पर यास्मीन और महरोज़ खड़ी हुई है, अम्मी हैं, मामू हैं, मैं हूँ। अच्छा फ़िरदौस जो थी वो नीचे थी, मीमी को देख रही थी क्योंकि मीमी सो चुकी थी तो वो उसी के पास उसका ख़याल रख रही थी। और माशाल्लाह से माशाल्लाह से दोनों बच्चियाँ और ज़िया भी यास्मीन की बेटी मोहसिन मतलब ये बच्चे इतने प्यारे बच्चे हैं ना, ये माशाल्लाह से इतने प्यारे बच्चे, इतनी दिल से दुआ निकल रही थी लोगों के लिए, इतना ख़याल करने वाले और इतनी मोहब्बत वाले बच्चे हैं ना ये माशाल्लाह। बस अल्लाह पाक इनको बहुत कामयाबी दे। और हम नीचे उतर गए थे और खाना जो है वो रेडी हो चुका था। और ये देखिए मामू के ना ड्राइंग रूम का मैं दिखाती हूँ लुक। और ये उनके दो रूम्स थे, ये उनका किचन था। <clears throat> मतलब घर बहुत ही खूबसूरत बना है और बहुत ही प्यारा था। और ये देखिए लग चुका है दस्तरखान। और जो लोग delhi से नहीं हैं, जो लोग मतलब जो मेरे केरलाइट Friends हैं उनको मैं बता दूँ, delhi में जो है वो इस तरह से खाना जो है वो सर्व किया जाता है, डाइनिंग टेबल पे नहीं किया जाता है, दस्तरखान बिछा के ज़मीन पे बैठ के खाया जाता है, जो कि मुग़ल तरीका है या फिर क्योंकि delhi में जो है वो मुग़ल आमद थी तो उसकी वजह से ये तरीका शायद ऑप्ट हुआ है। और सऊदी अरब में भी आप देखेंगे तो इसी तरह से मैं दो क्लिप्स इसमें ऐड कर रही हूँ, सऊदी अरब वाली भी, मतलब एक रेफरेंस फ़ोटो के लिए। तो इस तरह से ज़मीन पे बैठ के खाया जाता है। और दस्तरखान पे रौनक देखिए आप, माशाल्लाह से इतनी रौनक है ना दस्तरखान पे। मुन्नी ने इतने दिल से खाना बनाया था, इतने प्यार से, इतनी मोहब्बत से सर्व किया गया था। चिकन नहारी थी और बिरयानी थी और स्वीट्स में गाजर का एक बनता है यहाँ पे, <laughs> उसका क्या नाम है मैं भूल गई हूँ, हलवा नहीं था लेकिन उससे रिलेटेड ही कुछ था स्वीट में, वो था। और <clears throat> इतना लजीज खाना था, बहुत बहुत यम्मी खाना था। और खाना खाने के बाद हम लोग सब बैठ गए थे और ये इनसे मिले, ये हैं जी हमारी नानी, मेरी नानी और मीमी की पर नानी, और ये मेरी अम्मी की फूफी है। मतलब मेरी जो रियल नानी थी ना, उनको तो हमने कभी नहीं देखा, हमारी पैदाइश से पहले ही वो दुनिया से विदा हो चुकी थी, लेकिन हमने नानी जो है वो शुरू से इन्हीं को बोला है।
क्योंकि मेरी अम्मी की सगी फुप्पो हैं तो ऑब्वियसली हमारी नानी ही हुई। और हम लोग बस बैठे हुए थे खाना खाने के बाद और इतनी गपशप, इतनी बातें। और मेरी जो नानी है ना, मतलब माशाल्लाह से इतना, इतनी ज़िंदा दिल औरत है, इतना हंसी मजाक करने वाली, इतना खुश रहने वाली, इनके पास कोई बैठता है तो उसको खुश कर देती इतने इनकी, इनके पास बातें होती हैं, पुरानी बातें, इतने किस्से और इतना गाना गाने का शौक़ है ना इनको। लेकिन इतना शॉर्ट टाइम था तो वो सारी चीज़ें तो मैं नहीं कवर कर पाई। मतलब नानी बहुत अच्छे से गाना भी गाती है, जो होते हैं ना ट्रेडिशनल फोक सॉन्ग हमारे यहाँ यूपी में जो शादियों में गाए जाते हैं, वो सब नानी को बाय हार्ट है। इतने इतने और इतने शौक़ से गाती हैं, इतने मतलब <clears throat> सुर में गाती हैं उनको। तो इंशाल्लाह कभी दोबारा विज़िट हुई तो इंशाल्लाह मैं ज़रूर वो कवर करूँगी। तो हम लोग बस बैठे थे, बातें कर रहे थे इस तरह से और हंसी मजाक चल रहा था। और मतलब ये जो मोमेंट थे ना, मतलब मुझे ऐसे लग रहा था ये लम्हे ना बस रुक जाएं किसी तरह से, मैं इनको रोक लूँ, इनको थाम लूँ। इतना इतना प्यारा इतने प्यारे लम्हे थे ये और इतना अच्छा लग रहा था। इतने टाइम के बाद हम लोग बैठे थे और सब लोग बैठे थे। देखिए मुमानी बैठी है, फिरदौस, महरोज़। अच्छा ये मामू का बेटा है अली, ये स्कूल गया हुआ था तो अभी आया था। तो ये यास्मीन है और ये नानी है। अच्छा मामू भी यहाँ पे अपना कोई किस्सा सुना रहे थे और मतलब ऐसे इस मतलब पूरी फैमिली में ना सबको हंसी मजाक करने की आदत है, तो वो भी कोई फ़नी सा किस्सा सुना रहे थे तो हम लोग सब बैठकर हंस रहे थे यहाँ पे। <laughs> पता नहीं शायद अपनी शादी की स्टोरी भी कुछ बता रहे थे, इस तरह से कुछ बातें हंसी मजाक चल रहा था। और अम्मी जो है वो चेयर पे बैठी हुई हैं क्योंकि वो नीचे नहीं बैठ पाती हैं तो वो चेयर पे बैठी थी और हम लोग बस ऐसे ही हंसी मजाक कर रहे थे। और अब जो है वो मिमी उठ गई थी, वो बहुत देर से सोई थी, उसने अपनी बहुत अच्छी दो घंटे की ब्यूटी स्लीप ली थी और अब ये उठ गई थी। और अब हमारे ना जाने का भी वक्त हो गया था, मतलब बिल्कुल मन नहीं था जाने का यहाँ से, और लेकिन बस जाना तो था ही, तो हम लोग बस रेडी होने हो रहे थे अपने जाने के लिए। और फिर सब लोग छोड़ने के लिए हमें नीचे आ गए थे। ये मामू की गोद में है मेरा की फिर मीमी, और सब लोग नीचे आए थे छोड़ने के लिए और सबको अलविदा कह के हम लोग निकल गए थे। और मतलब जाने का बिल्कुल मन नहीं था, सब लोगों ने आ, सब लोगों के साथ और टाइम स्पेंड करने का मन था, लेकिन बस आज की विज़िट इतनी ही थी और हम लोग जा रहे थे। और बस मेरी सबसे यही रिक्वेस्ट है कि अपने बड़ों को बहुत सारा प्यार करें, उनका बहुत ख्याल रखें, क्योंकि ना अल्लाह ने बहुत कम लोगों के नसीब में लिखा होता है बड़े बूढ़ों की खिदमत करना, ठीक है। तो जिनके जिनके भी माँ बाप ज़िंदा हैं उनकी खूब खिदमत करें, उनको बहुत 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 मोहब्बत दें, क्योंकि मतलब अब जैसे हम अपने बच्चों को पालते हैं ना, छोटे बच्चों का मिजाज कैसा होता है, ज़िद करना और छोटी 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 चीज़ों पे नाराज़ हो जाना, तो मतलब ना बूढ़ों बड़े बूढ़ों का मिजाज भी कुछ ऐसे ही हो जाता है। तो अपने बड़ों को बहुत प्यार करिए। I hope कि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा होगा। Please do like, share and subscribe to our channel Meemee and Mumma vlogs. तो इसी तरह हमारे साथ बने रहिए, अपना अपना प्यार देते रहिए।